शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
भिवापुर तहसील के बेसुर ग्राम में सुबह करीब छह बजे के दौरान बाघ ने दो किसानों पर हमला कर दिया। गंभीर रूप से घायल दोनों व्यक्तियों को उमरेड के ग्रामीण अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद nagpur के मेडिकल अस्पताल में रेफर कर दिया गया है। भिवापुर तहसील के बेसुर ग्राम में सुबह करीब छह बजे बाघ ने दो किसानों पर हमला कर दिया। इस हमले में किसान प्रभुजी गंधारे व खेत मजदूर कमलाकर नारनौरे गंभीर रूप से घायल हो गए। दोनों को उमरेड के ग्रामीण अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद nagpur के मेडिकल अस्पताल रेफर कर दिया गया है। किसान गंधारे का उमरेड वन विभाग के दक्षिण परिक्षेत्र के समीप एक खेत है। सुबह जब गंधारे व नारनौरे खेत में काम कर रहे थे तभी अचानक बाघ ने उन पर हमला कर दिया। आसपास के खेतों में काम कर रहे लोगों ने जब शोर मचाया तो बाघ वहीं से भाग निकला। ग्रामीणों ने घटना की जानकारी वन विभाग को दी है। चार दिन पहले भी किया था एक गाय का शिकार। बताया जाता है कि बाघ ने गंधारे की गाय का शिकार भी किया था। सूचना मिलने के बाद वन विभाग का दस्ता मौके पर पहुंचा व पंचनामा किया गया था। पश्चात पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर रघुवर्ते ने गाय का पोस्टमार्टम किया और गाय को घटना स्थल पर ही छोड़ दिया। इस परिसर में दो बाघ व दो शावक होने की जानकारी मिली है। ट्रैप कैमरा की मदद से वन विभाग बाघ की हलचल ले रही है। दोबारा ऐसी घटना से बचने के लिए रेस्क्यू टीम बनाई जाएगी और घायलों को वन विभाग की ओर से मुआवजा दिया जाएगा, ऐसी जानकारी राउंड फॉरेस्ट अधिकारी दक्षिण वन परिक्षेत्र उमरेड के वी एम झरे इन्होंने दी है। वन विभाग की ओर से घटनास्थल के आसपास के क्षेत्र में करीब सात ट्रैप कैमरे लगाए गए हैं। किसान और ग्रामीणों की आवाजाही पर अब प्रतिबंध लगाया गया है। भिवापुर तहसील के बेसुर ग्राम से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मिरे, INBCN news nagpur.